दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Dr.CB Singh और दोस्तों एक्चुअली आज एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मेरे पास आया था इनका राजबाला यादव जी का, और मुझे ऐसा लगा कि शायद ये प्रॉब्लम जो इन्होंने बताई है वो हम सभी जो Dairy farmers हैं वो कभी ना कभी फेस करते हैं। तो इन्होंने एक्चुअली मुझसे पूछा था कि सर मेरी गाय अच्छे से खाती है आ, लेकिन दूध निकालने के समय वो पूरा दूध नहीं उतारती, अपने पास ही रख लेती है। मतलब एनिमल बहुत अच्छा है इनके पास, feeding भी बहुत अच्छी करा रहे हैं, लेकिन मिल्क का जो प्रोडक्शन है वो इनको प्रॉपर नहीं मिल रहा है और इनको ऐसा लगता है कि वो गाय आ, सारा दूध नहीं छोड़ती है, वो अपने पास रख लेती है, जिस, जिसकी वजह से एनिमल दूध तो बहुत सारा बनाता है अपने अंदर, अपने अडर में, अपने थनों के अंदर, लेकिन वो पूरी तरह से दूध को छोड़ता नहीं है, वो अपने पास रख लेता है। दोस्तों इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, आ, मेरी एक ही रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लें और शेयर ज़रूर करें अपने Dairy farmers भाइयों के साथ। दोस्तों एक्चुअली जो हम सभी लोग जानते हैं कि जितने भी जो Dairy farmers हैं उनमें से मैक्सिमम लोगों का मकसद होता है कि वो एनिमल को अच्छे से रखें और ज़्यादा से ज़्यादा दूध का उत्पादन ले पाएँ, लेकिन कुछ छोटी छोटी सी जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनकी वजह से उनको उतना फ़ायदा नहीं मिलता। उनमें से एक है कि पशु पूरी तरह से दूध नहीं छोड़ता, वो अपने पास रख लेता है, जिसको कई लोग पाना छोड़ना बोलते हैं, कई लोग पासवाना बोलते हैं, या जो भी हो, हम लोग उसको इंग्लिश में मिल्क let down बोलते हैं कि तो। लेकिन उसके पहले हम उस पूरे प्रोसेस को अगर आपने समझ लिया, क्योंकि मुझे पता है आप बड़े सीरियसली Dairy farming कर रहे हैं, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये समझना कि ये प्रोसेस, ये प्रक्रिया पूरी की पूरी किस तरीके से होती है, ताकि हम उसको कहीं अगर गलत हैं तो हम सही कर सकें। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना, मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, क्योंकि आप अगर इसको आधा अधूरा वीडियो देखते हैं तो कई सारे कंफ्यूजन जन्म लेते हैं। तो दोस्तों होता क्या है एक्चुअली, जो आपने देखा होगा जो गाय है भैंस है उनका एक अडर होता है, मतलब जो एक पूरा जो लेवा जिसको बोलते हैं, लेवटी बोलते हैं, थन होता है, और उसके अंदर आप देखते हैं वहाँ पे चार थन होते हैं, और जो सारा का सारा जो स्ट्रक्चर है उसके अंदर बहुत सारे टिश्यूज़ होते हैं, मसल्स होती हैं, और एक स्ट्रक्चर ऐसा होता है जिन, जिनको हम बोलते हैं एल्वेलाई। वहाँ पे मिल्क का सिंथेसिस होता है और स्टोरेज होता है, मिल्क बनता है और वहीं पे स्टोर हो जाता है। जो भी वहाँ से जो ब्लड जो सर्कुलेट होता है उसके माध्यम से पोषक तत्व, मतलब जो जो मिल्क में जो यूटिलाइज होते हैं वो वहाँ पे सिक्रीट होते हैं और वहाँ पे मिल्क का सिंथेसिस होता है। अब होता क्या है कि जब आ, हम सुबह शाम मिल्किंग करते हैं उस एनिमल की, तो उसमें बड़ी ही एक साइंटिफिक एक सारा प्रोसेस होता है और अगर उसमें प्रॉब्लम होती है तो वो सारा का सारा दूध नहीं छोड़ता और वो अपने पास ही दूध रख लेता है। उस प्रक्रिया में एक्चुअली क्या होता है, जब वो पाना छोड़ता है लेट डाउन के समय या मिल्किंग के समय, आ, अगर हम जब उसको स्टिमुलेट करते हैं या थोड़ा सा हम प्रक्रिया को चालू करते हैं, मिल्किंग की जो प्रक्रिया को स्टार्ट करते हैं, तो उस टाइम पे उस जो मसल्स के थ्रू या जो जो हम स्टार्ट करते हैं मिल्किंग को, तो वहाँ से नर्व के माध्यम से उसके दिमाग में एक मैसेज जाता है कि तुझे अब मिल्क देना है या मिल्क प्रोडक्शन स्टार्ट करना है। और वहाँ से उसके जो ब्रेन से एक हार्मोन सिक्रीट होता है पिट्यूटरी ग्लैंड से, जिसको हम बोलते हैं ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन हार्मोन वहाँ से सिक्रीट होके वो अडर तक पहुँचता है, थनों तक पहुँचता है उसके ब्लड के माध्यम से, और वहाँ की जो मांसपेशियाँ होती हैं, जो एल्वियोलाई होते हैं, उनको वो कॉन्ट्रैक्ट कर देता है। कॉन्ट्रैक्ट मतलब उनको सिको, सिकोड़ देता है ताकि वो मिल्क बाहर निकल आए। अब ये जो सिग्नल है सारा, जो आप मिल्किंग स्टार्ट करने से वहाँ सिग्नल पहुँचना और वहाँ से ऑक्सीटोसिन वहाँ तक आना, अडर तक आना, थनों तक आना, उसमें जो टोटल जो टाइम लगता है वो 90 सेकेंड का टाइम लगता है। मतलब 90 सेकेंड के अंदर ये सिग्नल अपना काम कर देता है और अब वो तैयार हो जाती है जो गाय है, जो भैंस है, वो मिल्क लेट डाउन के लिए। तो अब इस अगर प्रोसेस में आप देख रहे हैं जो मिल्क लेट डाउन का जो एक जो डेढ़ मिनट का जो टाइम है वहाँ से एनिमल जब कंप्लीट करता है तो आप मिल्किंग स्टार्ट कर देते हैं। और मिल्किंग स्टार्ट होती है तो इसका जो इफ़ेक्ट होता है इस हार्मोन का, जो ऑक्सीटोसिन का, वो करीब करीब रहता है पाँच मिनट तक। मतलब पाँच मिनट तक बहुत अच्छे से उसका इफेक्ट रहता है और पहले जो तीन मिनट होते हैं उसका जो असर है वो सबसे ज़्यादा होता है। तो पहले तीन मिनट में हम कोशिश करते हैं कि मैक्सिमम मिल्किंग कर लें और पाँच मिनट सात मिनट मैक्सिमम में हम उसको कंप्लीट कर लें, क्योंकि पाँच मिनट तक उसका भरपूर असर होता है। अब ये तो सारी की सारी जो प्रक्रिया मैंने जो आपको बताई है, इसमें मैंने जो बताया कि एक मिनट पहले या नब्बे सेकेंड पहले से आपको वो प्रक्रिया स्टार्ट करनी है। मतलब मसाज करते हैं कई लोग उसके जो लेवटी का या अडर का या थनों की मसाज करते हैं, या वहाँ पे थोड़ा सा एक्टिविटी कुछ स्टार्ट करते हैं, कई लोग उसको पानी से धोने लगते हैं, इतने में वो सिग्नल वहाँ तक पहुँच जाता है और उसके बाद हम मिल्किंग स्टार्ट कर देते हैं। अब होता क्या है, अगर इस प्रक्रिया के दौरान अगर आपका एनिमल डरा हुआ है या वो स्ट्रेस में है या आ, कुछ आपने उसको डिस्टर्ब कर दिया है, तो वहाँ उसके अंदर से एक जो डर के टाइम पे एक हार्मोन सिक्रीट होता है एड्रीनेलिन, वो सिक्रीट होने लगता है और वो इस ऑक्सीटोसिन जो दिमाग से निकला हुआ है उसकी उसके जो इफेक्ट को कम कर देता है, उसके इफेक्ट को उसको इनहिबिट कर देता है, उसको कम कर देता है। और जब वो कम हो जाता है तो उसके जो थनों से जो जो मिल्क का जो सिक्रीशन होता है वो नहीं हो पाता प्रॉपर, क्योंकि उसका जब असर कम हो जाएगा तो वो एल्वोलाई जो है वो पूरी तरह से सिकुड़ नहीं पाएंगे और मिल्क प्रोडक्शन कम होगा। अब ये क्या होता है, अब इससे बचने के लिए हम क्या करें, ये जो प्रोसेस है इसमें अगर डिस्टर्बेंस आ गया और अगर वो डर में है एनिमल, आपका कंफर्टेबल नहीं है, स्ट्रेस में है या पेन में है, कोई पेनफुल प्रोसीजर है आपका मिल्किंग का, तो वो दूध नहीं छोड़ेगा। तो मैं आपको यहाँ पे रिकमेंड करूँगा कुछ चीज़ें, आपको चार चीज़ें मुख्यतः आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको क्या करना क्या है एक्चुअली इस ऐसे उसमें जो प्रॉब्लम आती है उसमें करना क्या है। तो पहला तो आपका ये करना है कि आपको एक डेली रूटीन सेट करना है उसका। डेली मतलब डेली रूटीन, आप अगर उसकी मिल्किंग सात बजे करते हैं तो सात बजे करिए, आठ बजे करते हैं तो आठ बजे करिए, पाँच बजे करते हैं तो पाँच बजे करिए, लेकिन उसकी टाइमिंग फिक्स करनी है आपको एनिमल की, क्योंकि ऑटोमेटिक उसका एक क्लॉक सेट हो जाता है, बायोलॉजिकल क्लॉक, और वो उस टाइम पे वो अपने आप को प्रिपेयर कर लेता है एनिमल की तुझे मिल्क देना है, और कई बार वो ऑटोमेटिक उसकी प्रक्रिया चलती रहती है। अब अगर आप उसको इस शेड्यूल को चेंज करते रहेंगे, बार बार आप बदलते रहेंगे, तो डेफिनेटली आपको प्रॉब्लम आने वाली है। तो सबसे पहले आप उसका जो डेली रूटीन है उसको सेट करिए, उसकी जो डेली टाइमिंग है वो सेट करिए। और दूसरा जो आप दूसरा जो तरीका है या दूसरा जो आपको उपाय अपनाना है वो ये है कि जो मिल्किंग जो करते हैं आप, जो उसकी जो दूध निकालने का जो टाइमिंग है, जो टाइम है, जो कंप्लीट मिल्किंग का टाइम आप मैक्सिमम पाँच से सात मिनट के अंदर कंप्लीट कीजिए। अगर आपने इस आपकी स्लो मिल्किंग है, आप बहुत आराम आराम से मिल्किंग कर रहे हैं, तो उसका इफ़ेक्ट ऑक्सीटोसिन का तीन से पाँच मिनट के बाद वो ख़त्म होने लगता है और उसके बाद जो भी मिल्क अडर में रह जाएगा, उसके थनों में रह जाएगा, वो आपको नहीं मिलेगा। तो आपको उसकी टाइमिंग, जो मिल्किंग, एक तो मैंने बताया कि उसकी एक रूटीन को सेट करना है, दूसरा उसकी टाइमिंग ऑफ जो कंप्लीट जो मिल्किंग आप करते हैं उसका पाँच से सात मिनट के अंदर वो कंप्लीट होना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो तीसरा है वो है मेथड, मतलब किस विधि से, किस तरीके से आप दूध निकालते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वो आपकी जो विधि है वो पेनफुल नहीं होनी चाहिए। जो जिस तरीके से आ, मैं हमेशा देखता हूँ कि लोग इस तरीके से निकालते हैं, उसके अंगूठे से जिसमें यहाँ पे उसको पेन होता है, उस केस में भी वो पूरी तरह से दूध नहीं छोड़ता, क्योंकि उसको पेन होता है। पेन या डर में मैंने बताया है कि उसके अंदर से एड्रेनलिन सिक्रीट होता है, जब वो एनिमल अनकंफर्टेबल होता है तो उस टाइम पे ऑक्सीटोसिन का इफेक्ट कम हो जाता है और वो दूध पूरा नहीं छोड़ता है। तो कंफर्टेबल हो, स्ट्रेस फ्री हो। जितना ज़्यादा रिलैक्स होगा एनिमल उतना ज़्यादा दूध आपको मिलेगा, वो सारा दूध छोड़ देगा। उसके बाद है एक पॉइंट और, आप जब मिल्किंग करते हैं तो कोशिश करिए कि एनिमल को बिल्कुल रिलैक्स कर लें, उसकी थोड़ी सी मसाज करें, उसके थनों पर थोड़ी मसाज करें, क्योंकि 15 से 30 सेकेंड की मसाज अगर आप करते हैं तो ये देखा गया है कि मिल्क के प्रोडक्शन में बहुत बड़ा फ़र्क आता है, उसका कंप्लीट मिल्क let down होता है और वो दूध अपने पास नहीं रखता है। दोस्तों, मैंने जो चार तरीके बताए हैं, मुझे उम्मीद है आप लोगों को 100% समझ में आए होंगे। नहीं समझ में आए हैं या कुछ कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर लिख सकते हैं। और इस प्रोसेस को अपनाने से, क्योंकि बहुत सारे मैंने farmers देखे हैं बहुत अच्छी feeding कराते हैं, बहुत महंगा फीड खिलाते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन कंप्लीट let down of जो मिल्किंग की जो प्रॉब्लम आती है वो उनके कारण, उसके कारण उनको लॉस होता है। तो आप इसको अपनाइए, ये जो चार पॉइंट्स मैंने बताए हैं, और मुझे उम्मीद है कि आपको हमारा काम पसंद आ रहा है, और पसंद अगर आ रहा है तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा इस चैनल को और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। जय हिंद दोस्तों।